ये स्टिक होल्डर वाला है, ये देखिए स्टिक होल्डर निकाल दिया और ये सारा इसमें कुल्फीज निकल जाएगा। तो क्लैम्प ये देखिए हर प्रकार के सांचे हम बनाते, आप देख सकते। आप हमको बताने का वो हिसाब से हम सांचा आपको बना के देंगे। candy पूरा हार्ड हुआ है, ये देख सकते हैं आप। ऐसा हजारों कैंडीज निकाल सकते हैं आप। हम इसमें आपको किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेने की जरूरत नहीं, आप खुद आपके गांव में मशीन ये लगा के पूरा मार्केट में आप ये कुल्फीज बेच सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है संदीप और मैं बोल रहा हूँ कोल्हापुर महाराष्ट्र से। आज हमारे दर्शकों के लिए हम वापस वीडियो पेश कर रहे हैं, जो कि आइस कँन्डी मशीन का वीडियो पेश कर रहे हैं। सबसे लेटेस्ट मॉडल और सबसे एडवांस मॉडल मशीन हम पेश कर रहे हैं। 2023 का सबसे एडवांस मॉडल मशीन हम पेश कर रहे हैं। मशीन का जानकारी तो मैं आपको दूंगा ही, लेकिन मशीन का जानकारी देने से पहले आपको kulfi के बारे में बताना चाहूंगा कि आजकल पूरे मार्केट में kulfi का बहुत ही ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेल है। Kulfi आज मार्केट में आप दस रुपए से रुपए से लेके तीस चालीस रुपए तक बेच सकते हैं। आज एक kulfi अगर आपने प्रोडक्शन को चार्जेस अगर पकड़ लिया तो लगभग तीन से चार रुपए को आपको एक kulfi आपको प्रोडक्शन कॉस्ट पड़ जाता है। आज मार्केट में कम से कम आप दस से चालीस रुपए से ये kulfi बेच सकते हैं। बहुत ही मुनाफा और बहुत ही प्रॉफिट है इस बिजनेस में। और इसको बारह महीना सीजन है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ गर्मी सीजन में सीजन है, ये बारह महीना आपका kulfi चलता है। और इसको लो प्रोडक्शन, जगह बहुत कम लगता है और कामकाज आप कोई भी ये काम कर सकता है। इवन ये महिलाओं के लिए भी बहुत ही बड़ा और प्रॉफिटेबल बिजनेस है। ये मशीन का साइज भी बहुत कम है, इसमें हर प्रकार के मशीन हम बनाते हैं, जैसे कि फोर मोल्ड चार साचा से लेके हम चौबीस से चौबीस साचा तक हम बनाते, ट्वेंटी फोर मोल्ड तक। तो जितना आपका प्रोडक्शन है वो हिसाब से आप मशीन हमको ऑर्डर दे के बना सकते हैं। Kulfi का जो फॉर्मूला है वो हमारा आदमी जगह पे आके आपको पूरा फॉर्मूला पूरा बना के kulfi candy जिसमें निकाल के पूरा आपको जानकारी देगा। मशीन जो आप हम जो प्रोडक्शन बनाते हैं वो दिन में हम दो हज़ार से लेके तीस हजार तक kulfi का प्रोडक्शन का मशीन बनाते हैं। इसमें आपको किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी लेने की जरूरत नहीं, आप खुद आपके गांव में मशीन ये लगा के पूरा मार्केट में आप ये कुल्फीज बेच सकते हैं। इसमें डिफरेंट प्रकार के कुल्फीज आप बना सकते हैं, जैसे कि मैंगो kulfi है, केसर पिस्ता kulfi है, काजू बादाम पिस्ता kulfi है, मावा kulfi है, हर प्रकार के कुल्फीज बना सकते हैं। इवन इसमें आप पानी का माल भी बना सकते हैं, दूध का माल भी बना सकते हैं, रबड़ी का भी माल बना सकते हैं। पानी का माल बोले तो आप मैंगो कैंडीज, ऑरेंज कैंडीज ये भी बेच सकते हैं, वो भी चलते हैं बाजार में। अगर आपके उधर kulfi का प्रोडक्शन सेल ज़्यादा है तो आप kulfi का प्रोडक्शन बना सकते हैं, मावा kulfi, केसर पुस्ता kulfi, हर प्रकार के kulfi जीवन या आप इसमें चोकोबार्स वगैरह ये भी सारा इसमें मशीन्स में आप बना सकते हैं। तो मशीन से जो हम बनाते हैं ये कोल्हापुर महाराष्ट्र में बनाते हैं, हर प्रकार के मशीन आप बन, हम बनाते हैं। इसमें मैंने पहले भी वीडियो पेश किया हुआ है जो कि kulfi Machine का, लेकिन ये सबसे 2023 मॉडल का सबसे एडवांस मशीन मैं आपके लिए पेश कर रहा हूं। और इसका जानकारी भी पूरा मैं दूंगा कि ये मशीन ऑपरेट कैसा होता है और कैसा इसका पूरा प्रॉफिट है आपके बिजनेस, आपके व्यवहार में, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा। तो ये जो मशीन है इसमें मैंने पहले का भी वीडियो आपने मेरा चेक किया होगा, जो कि स्टील बॉडी में मशीन बनाया हुआ है, ऐसे स्टील बॉडी में भी बनाया हुआ है, वो भी मशीन्स हम बनाते हैं। लेकिन ये सबसे एडवांस 2023 का लेटेस्ट मॉडल है। ये पूरा प्लास्टिक बॉडी है। जी हाँ दोस्तों, पूरा प्लास्टिक बॉडी है, लॉन्ग लाइफ मशीन का वारंटी है, लॉन्ग लाइफ मशीन, और पूरा food grade plastic grade machine model है ये। इसमें हम चार मोल्ड से लेके 24 मोल्ड तक बनाते, यानी दिन में आप 3000 से लेके 30,000 तक कैंडीज इसमें kulfi chocobar आप बना सकते हैं। हर प्रोडक्शन जो चार से छह साचा का है वो इसमें तीन से छह हजार कुल्फीज निकालते हैं। जो छह से आठ साचा वाला है उसमें छह हजार से आठ हजार कुल्फीज निकाल सकते हैं। जो बारह से चौदह साचे वाला है उसमें आप चौदह हजार से सोलह हजार कैंडीज निकालते हैं। और सबसे बड़ा मॉडल जो है, जो कि चौबीस मॉडल वाला है, चौबीस साचा वाला है, उसमें आप दिन में अट्ठाईस हजार से तीस हजार कुल्फीज निकालता है। और इसको लाइट कंजम्पशन जो हमने कंप्रेसर बिठाया हुआ है वो पूरा इमर्सन का कंप्रेसर बिठाया हुआ है। और इसको जो लाइट कंजम्पशन बहुत ही लो लाइट कंजम्पशन है, यानी अगर ये मशीन लिया आपने चार साचे का तो ये आपको पर आवर के लिए लगभग डेढ़ से दो यूनिट लेता है। ये छह मोल्ड में इसमें लिया छह से आठ मोल्ड तो दो से ढाई यूनिट लेता है पर आवर। बारह से चौदह मोल्ड में लिया तो साढ़े तीन से चार यूनिट लेता है। और चौबीस मोल्ड में लगभग एक घंटे के लिए पांच यूनिट लेता है। कंप्रेसर जो हम यूज करते हैं वो हम इमर्सन का यूज करते हैं, जो कि इमर्सन नहीं तो हम टेकमशार का यूज करते हैं, जिसको हम डेढ़ साल का गारंटी देते हैं। और ये पूरा प्लास्टिक बॉडी होने के वजह से इसको इंसुलेटेड किया हुआ है कंटेनर, और पूरा सीमलेस है, यानी एसएस की जैसा जो स्टेनलेस स्टील में बॉडी आता है उसको हम वेल्डिंग मारते हैं, वेल्डिंग मारते मारते हैं, लेकिन उसका भी बेहतर होता है, लेकिन कभी-कभी लीकेज होने का चांसेस होता है। इसको वो कुछ दिक्कत ही नहीं, ये कभी लॉन्ग लाइफ लीकेज होगा नहीं, ऐसा है। Hundred percent food grade virgin plastic material है ये। ये देख सकते हैं आप। आइए आपको मैं अभी मशीन दिखाऊंगा। इसका ये जो ऊपर का जो लीड है ये देख सकते हैं, पूरा हैवी प्लास्टिक मटेरियल में लॉन्ग होल्डिंग टाइम का है ये देख चेक कर सकते हैं आप। ये मैंने दरवाजा साइड में रख दिया, ये देखिए, ये केबिन देखिए आप हमारा पूरा प्लास्टिक, पूरा प्लास्टिक में बनाया हुआ है, वन मोल्डेड में बनाया हुआ है, आपको कहीं भी जॉइंट नहीं मिलेगा। यहाँ पे अंदर हमने कॉपर कॉइलिंग किया हुआ है, ये पूरा निकलता है, ये पूरा यूनिट निकलता है। कॉपर कॉइलिंग कभी भी काम करना है तो आप कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये चार साचा वाला है, यहाँ पे चार साचा बटेगा, एक दो तीन चार, चार साचा बोले तो लगभग आप इसमें पंद्रह से बीस मिनट का एक बैच है। इसमें पंद्रह मिनट में आपका दो सौ candy निकलेगा। हर दिन में आप इसमें लगभग तीन हजार तक कैंडीज निकाल सकते हैं, तीन हजार कैंडीज निकाल सकते हैं इसमें हर घंटे में। इजी टू क्लीन है, नॉन वेल्डेड है, एसएस टैंक के जैसा नहीं है। अगर आपके पास पुराने मशीन से लकड़े का पेटी वगैरह रहता है तो उससे भी बहुत बड़ा और एकदम एडवांस मॉडल में मशीन है ये। इसको जीरो चांस ऑफ लीकेज है, एक बूंद भी पानी कभी लीकेज होगा नहीं, इतना इसका पावरफुल हमने प-, ये पफ इंसुलेटिंग और इसको पूरा प्लास्टिक मोल्ड में बनाया हुआ है। इसको ड्रेन आउटलेट भी दिया हुआ है हमने, यानी अगर बरसात में अगर आपका प्रोडक्शन कम है, आप इसमें का जो नमक का पानी आपका रहता है वो अगर निकालना चाहते हैं तो इसको ड्रेन आउटलेट हमने यहाँ से दिया हुआ है। ये यहाँ से कैप है, आप ये कैप निकाल के यहाँ से पूरा आप नमक का पानी निकाल सकते हैं और इजी क्लीन करके ये आप वापिस मशीन बंद करके रख सकते हैं। अगर, अगर पानी नहीं भी निकालना चाहते तो इसमें ही आप स्टोर करके रखे तो भी उसको कुछ भी नहीं होगा। लॉन्ग होल्डिंग है, एकदम पूरा लॉन्ग होल्डिंग टाइम है। यानी अगर रात को अगर आपने मशीन बंद कर भी चले गए, समझो रात को इसको टेम्परेचर आपका पूरा कामकाज होने के बाद समझो इसको माइनस पंद्रह डिग्री है, तो सुबह आने के बाद इसको आपने टेम्परेचर चेक किया तो सिर्फ तीन से चार डिग्री आपका कम हो जाएगा, यानी माइनस पंद्रह का माइनस दस से माइनस बारह तक ही टेम्परेचर रहेगा। ताकि दूसरे दिन अगर आपका काम काज चालू करना है तो सिर्फ आपको मशीन आधा घंटा सिर्फ चालू रखना है और candy का प्रोडक्शन चालू करना है। यानी ऐसा नहीं है, क्योंकि स्टील बॉडी में कैसा होता है, टेम्परेचर लॉस होने का चांसेस बहुत संभावना है, इसलिए वो आपको मशीन ज्यादा देर तक चालू रखना पड़ता है। लेकिन ये मशीन को सिर्फ आधा घंटा आप मशीन चालू करके तुरंत आप कैंडीज का प्रोडक्शन चालू कर सकते हैं। बेटर आउटपुट है, बहुत ही बेटर आउटपुट है, जो कि स्टील बॉडी से भी बहुत ही बेटर आउटपुट है। इजी मूवेबल है, मशीन आपको हिलाना चाहेंगे आप तो इसको फ्रेमिंग किया हुआ रहता है, नीचे व्हील्स रहता है, आराम से इजी आप मशीन मूव कर सकते हैं। एनर्जी सेविंग कंप्रेसर बिठाया हुआ है और इसको जो टेम्परेचर आता है वो लगभग माइनस पच्चीस से माइनस तीस डिग्री टेम्परेचर आता है। आपके जो कैंडीज जो बनते हैं वो माइनस चौदह माइनस सोलह में पूरा कैंडीज हार्ड बन जाते हैं। लेकिन इसको हमने परफॉर्मेंस ही इतना बेहतर दिया है ताकि धूप के जगह जहां पे टेम्परेचर जो गर्मी के सीजन में चालीस, पैंतालीस, सैंतालीस डिग्री तक जहां जाता है तो वहां पे परफॉर्मेंस बेहतर दे, इसलिए इसको उस हिसाब से हमने कंप्रेसर वगैरह बिठाया हुआ है। अब ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे डिजिटल टेम्परेचर बिठाया हुआ है हमने। अभी ये फिलहाल जो अंदर केबिन का टेम्परेचर दिखा रहा है माइनस तेईस, प्लस तेईस, चौबीस डिग्री दिखा रहा है। अभी मैं इसका कंप्रेसर चालू कर रहा हूं, ये कंप्रेसर ऑन हो गया। अभी फिलहाल आप तो 24 डिग्री देख रहे हैं, अभी मैं वीडियो कंटिन्यू रख रहा हूं, देखेंगे ये कितना टेम्परेचर लॉस होता है। ये बिगर पानी का ये टेम्परेचर लगभग माइनस तीस से माइनस बत्तीस डिग्री जाता है। इसमें मैं आपको कैंडीज भी निकाल के पूरा डेमो दूंगा। नमक का पानी, कैल्शियम क्लोराइड का पानी डाल के टेम्परेचर लेके कैंडीज वगैरह सब निकाल के मैं पूरा आपको डेमो दूंगा। इधर इसको ऊपर के बाजू हमने agitator बिठाया, जो कि पहले के वीडियोस आपने मेरा देखा होगा, जो कि साइड में मैंने बिठाया हुआ है, लेकिन इसको ऊपर के बाजू में हमने मोटर बिठाया हुआ है ताकि ऊपर का अंदर का जो पानी है वो घुल जाए आराम से इसमें। और बहुत ही लो नॉइज है, आवाज बिल्कुल नहीं आएगा। अगर आप कहीं भी रखा तो पूरा नॉइजलेस है, वाइब्रेशन भी नहीं है मशीन को कुछ भी। हंड्रेड परसेंट कॉपर पाइपिंग है। इसको जो पाइपिंग किया हुआ है वो पूरा सौ टका कॉपर का है, यानी गंज वगैरह कुछ भी पकड़ेगा नहीं, पूरा सौ टका हंड्रेड परसेंट कॉपर पाइपिंग है। बॉडी जो पूरा बॉडी पर बैच जो है वो पंद्रह से बीस मिनट में बनेगा। हर प्रकार के सांचे हम बनाते। ये ये अभी ये होल्डर वाला सांचा है, ये होल्डर वाला सांचा है, इसमें स्टिक्स बैठते हैं। ये भी आपको डेमो दूंगा मैं। ये सादा वाला सांचा है, अगर आपको सादा वाला सांचा है तो इसमें स्टिक्स आपको डालना पड़ता है, ये भी सांचे इसमें बैठ जाते हैं। हर प्रकार के सांचे हम बनाते, आप देख सकते हैं। आप हमको बताने का वो हिसाब से हम सांचा आपको बना के देंगे। इसमें हम 30 एम एल, पैंतीस एम एल, पैंतालीस एम एल, पचास एम एल, साठ एम एल, जो आपको हिसाब से चाहिए वो हिसाब से सांचा हम बना के आपको मशीन डिस्पैच कर देंगे। मशीन का जो वारंटी है वो एक नहीं, दो नहीं, तीन साल का बॉडी बॉडी वारंटी है। जी हाँ दोस्तों, मशीन का एक नहीं, दो नहीं, तीन साल बॉडी वारंटी है। पफ इंसुलेटिंग पूरा तीन इंची किया हुआ है, तीन साल हाई डेंसिटी पफ इंसुलेटिंग किया हुआ है, तीन साल मशीन बॉडी का वारंटी है। अगर बॉडी को कुछ भी हुआ तीन साल में, वारंटी नहीं, सॉरी दोबारा कहना चाहूंगा, वारंटी नहीं, गारंटी। तीन साल में अगर बॉडी को कुछ भी हुआ तो बॉडी टू बॉडी रिप्लेस आपको मिल जाएगा। ये सोलंकी एंड Solanki Refrigeration का गारंटी आपको बिल पे आ जाएगा। यानी इतना बेहतर परफॉर्मेंस का भी है। कम से कम मैं बताना चाहूंगा, ये प्लास्टिक मॉडल आपका कम से कम तीस से चालीस साल इसको कुछ होगा नहीं, इतना मैं आपको विश्वास के साथ कहना चाहूंगा, क्योंकि पूरा प्लास्टिक है, कहीं जॉइंट नहीं है, कहीं वेल्डिंग नहीं है, इसलिए कुछ दिक्कत ही नहीं आएगा इसको। इसलिए तो हमने इसको तीन साल का गारंटी दिया है, वारंटी नहीं। तीन साल में अगर बॉडी को कुछ भी हुआ तो बॉडी टू बॉडी आपको रिप्लेस देंगे। अभी हमने मशीन चालू करके एक मिनट से दो मिनट भी नहीं हुआ होगा, लेकिन ये देखिए ये टेम्परेचर ड्रॉप होना चालू हो गया इसका।
जब हमने मशीन चालू किया तब 24 डिग्री था, अभी 10 9 डिग्री तक आ गया। ये लगभग माइनस तीस डिग्री तक जाता है। और ये बिजनेस बहुत ही मुनाफा वाला बिजनेस है, आज हर जगह चलता है। आपको पूरा सेटअप हम देंगे, जो मशीनरीज आपको लगता है कैंडीज बनाने के लिए। पहले तो आपको लगता है दूध गर्म करना का मशीन, जो कि हमारा मिल्क बॉयलर है, इसका भी वीडियो है मेरा यूट्यूब चैनल पे, इसका पूरा जानकारी दिया है मैंने, ये भी आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद जो आपको लगेगा, एक लगेगा कँन्डी मशीन। इसमें हर प्रकार के साँचे के मशीन है, आप जितना प्रोडक्शन करना चाहते हैं वो हिसाब से हम मशीन आपको बना देंगे। इसमें कैंडीज निकालने के पहले तो इसमें दूध बन जाएगा आपका, जो आपका शक्कर दूध जो आप बनाएंगे वो ये मशीन में आप बना सकते हैं। उसके बाद ये दूध में साचा में डाल के ये साचा आप इसमें छोड़ सकते हैं, ये साचा इसमें रख सकते हैं आप, इसमें माल डाल के इसका भी डेमो दूंगा। ये साचा सब इसमें बैठ जाता है, ये साचा इसमें बैठता है सब, जो मोल्ड है इसमें बैठ जाता है। इसमें डाल के फिर बाद में इसमें जब kulfi आप निकालेंगे उसको स्टोर करने के लिए, kulfi निकालने के बाद, कैंडीज निकाल के बाद आपको एक डीप फ्रीज लेना पड़ेगा। ये तीन मशीन बहुत जरूरत है। नया बिजनेस अगर किसी को शुरुआत करना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा तीन मशीन लीजिए। एक तो दूध गर्म करने का मशीन, एक candy बनाने वाला मशीन और स्टोरेज के लिए deep freezer machine. Deep freezer आप कंपनीज का भी यूज सकते, यूज कर सकते हैं। हर प्रकार के मशीन हम भी आपको भेज देंगे यहाँ से। अगर आपका प्रोडक्शन ज्यादा है तो हार्डनर वगैरह ये सब सारा चीज हम बनाते, ये सब हमको आप सब हम आपको प्रोवाइड करेंगे। अभी इसमें मैं आपको पूरा डेमो दूंगा कि इसमें kulfi कितने टाइम में बनता है। ये मशीन अभी मैंने सिर्फ एम्प्टी चालू किया है, इसमें मैंने पानी, नमक का पानी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, एम्प्टी चालू किया है। ये देखिए माइनस छह डिग्री भी आ गया है, इसको माइनस तीस डिग्री आता है। मशीन चालू करके हम लगभग दो तीन मिनट हुआ होगा। देखिए टेम्परेचर तुरंत लॉस होता है, माइनस छह, माइनस सात, माइनस आठ तुरंत ड्रॉप होना चालू हो जाता है। माइनस नौ, एक मिनट के अंदर टेम्परेचर ड्रॉप होना चालू हो जाता है। ये हर प्रकार के मशीन हम बनाते हैं। आप मेरा यूट्यूब चैनल भी चेक कर सकते हैं, Solanki Refrigeration हमारा कंपनी का नाम है। और ये कुछ भी अगर आपको क्वेरी है, कुछ भी अगर आपको जानकारी चाहिए तो डायरेक्टली आप हमारे कंपनी के मोबाइल पे भी कॉल कर सकते हैं। ये अभी फिलहाल मशीन का तो मैंने जानकारी आपको पूरा दे दिया है, लेकिन इसमें अभी मैं साचे में माल डाल के kulfi कितना टाइम में निकलता है उसका भी डेमो दूंगा। कीप वॉचिंग माय वीडियो. कि आपको बताया कि इसमें हम पानी डाल के आपको पूरा ट्रायल देंगे। अभी इसमें हमने कैल्शियम क्लोराइड का पानी पूरा डाल दिया हुआ है। लगभग इसमें 175 लीटर पानी बैठता है। ये जो नमक का पानी है इसमें 175 से 180 लीटर पानी बैठता है। ये देख सकते हैं अभी इसको माइनस तीस डिग्री टेम्परेचर आया हुआ है। माइनस तीस से माइनस बत्तीस डिग्री टेम्परेचर आता है।
ये देखिए माइनस तीस से माइनस बत्तीस डिग्री टेम्परेचर आया हुआ है, पूरा पानी चिल्ड हुआ है। अभी agitator भी हमने चालू किया हुआ है, पानी भी घूम रहा है। ये हमने माल भी बनाया हुआ है, ये दूध का भी माल बनाया जो कि मावा kulfi है, और एक हमने पानी का माल बनाया हुआ है जो कि ऑरेंज candy है। अभी इसमें हम कैंडीज डाल के इसमें हम पूरा आपको डेमो देंगे कि kulfi कितना देर में निकलता है। ये अभी लगभग देखिए आप देख सकते हैं मेरे घड़ी में लगभग साढ़े छह बज गए, साढ़े छह बज गए। एक बैच होने के लिए पंद्रह मिनट में एक बैच हो जाएगा, फिफ्टीन मिनट, ज्यादा देर भी ना लगेगा, पंद्रह मिनट में बन जाएगा। अभी ये स्टिक्स डाल रहे हैं, इसमें हमारा काम चालू है प्रोसेस। मशीन जब मैंने इसको चालू किया, मैंने बराबर एक बजे मशीन चालू किया, छह बजे तक इसको यानी पांच घंटे में जो 26 डिग्री टेम्परेचर था वो माइनस तीस डिग्री टेम्परेचर आया हुआ है। आधा घंटा हमको ये माल बनाने के लिए लग गया। अभी इसको जब हम ये साचा डालेंगे तब पंद्रह मिनट में ये माल बन जाएगा। ये स्टिक होल्डर ये भी इसमें अभी हम डाल रहे हैं, ये सादा वाला साचा है, इसमें आपको स्टिक्स हाथ से डालना पड़ेगा, ये स्टिक्स हाथ से डालना पड़ेगा आपको, और ये ऑटोमेटिक में है। ये देखिए ये स्टिक होल्डर, इसको स्टिक अटैच करते यानी डायरेक्ट साचा सब निकल जाएगा। ये देखिए ये इसमें डाल दिया। अभी ये साचा, दोनों साचा हम अभी इसमें डाल देंगे। ये देख सकते हैं आप, ये सादा वाला साचा पानी का माल और ये kulfi का माल, टोटल चार साचा बैठता है इसमें। ये सैंपल के लिए अभी हम दो साचा डाल रहे हैं इसमें। साढ़े छह बज गए, बराबर पंद्रह मिनट में हम kulfi इसका निकाल के आपको पूरा डेमो देंगे। मेरा वीडियो आप कंटिन्यू वॉच कीजिए, पंद्रह मिनट के लिए हम ब्रेक लेंगे। जो साचा हमने डाला हुआ था इसमें kulfi जो बना रहे हम, एक बना रहे हम मावा kulfi और एक पानी का माल जो कि ऑरेंज candy. आप देख सकते हैं पौने सात लगभग बज गए, सिक्स फोर्टी फाइव हो गया है और पूरा कैंडीज हार्ड हुआ है। अभी हम इसका निकाल के ट्रायल भी देंगे आपको। ये पानी वाला माल है जो कि ऑरेंज candy, ये सादा पानी है, सादा पानी में थोड़ा साचा डुबाना पड़ता है। और खाली कर, ये देखिए पूरा हार्ड हो गया है। ये देखिए kulfi का क्वालिटी देख सकते हैं आप कैसा निकला हुआ है, पूरा हार्ड निकला हुआ है, ये देख सकते हैं आप, पूरा हार्ड हुआ है kulfi, candy पूरा हार्ड हुआ है, ये देख सकते हैं आप। ऐसा हजारों कैंडीज निकाल सकते हैं आप हमारे मशीन में। ये दूध का माल जो कि हमने मावा kulfi बनाया हुआ है, ये सादा पानी है, थोड़ा आप धीमा गर्म पानी भी यूज कर सकते हैं ताकि जल्दी कैंडीज निकल जाए। ये देखिए, ये पूरा अभी इसका पानी का दूध का माल निकाल रहे हैं। ये स्टिक होल्डर वाला है, ये देखिए स्टिक होल्डर निकाल दिया और ये सारा इसमें कुल्फीज निकल जाएगा। तो क्लैम्प ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, सारा कैंडीज निकल गया है, मावा kulfi और ये ऑरेंज candy. पानी का माल भी निकाल के दिखाया आपको और मावा kulfi भी निकाल, दूध का माल भी निकाल के दिखाया। एक दिन में लगभग साढ़े तीन हजार candy निकालता है चार मोल्ड में। इसमें हम चार मोल्ड से लेके चौबीस मोल्ड तक बनाते हैं। दिन में आप तीन हजार kulfi से लेके लगभग तीस हजार kulfi तक बना सकते हैं। आज kulfi का मार्केट बहुत ही बड़ा है, हर प्रकार के kulfi आप इसमें बना सकते हैं। और एक kulfi लगभग जो कॉस्टिंग आपको पड़ता है वो तीन रुपए से लेके चार रुपए तक पड़ता है। आज मार्केट में कम से कम आप दस रुपए से लेके तीस रुपए तक kulfi बेच सकते हैं। तो बहुत ही मुनाफा है इस बिजनेस में और ऑल ओवर इंडिया kulfi चलता है और मा-, मार्जिन बहुत अच्छा है और बारह महीना सीजन है। ऐसा नहीं है कि गर्मियों में सीजन चलता है, लेकिन बारह महीना सीजन इसमें आपका पूरा बिल्कुल बारह महीना चलेगा ये kulfi. किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी वगैरह लेने की जरूरत नहीं। हर कंपनी वाले आपके सब पास से दो लाख, तीन लाख, चार लाख रुपए लेंगे, लेकिन आप खुद का बिजनेस चालू कीजिए और आपके गांव में, आपके शहर में आप सारे जगह kulfi प्रोवाइड कर सकते हैं। ये जो फिलहाल जो मशीन है ये चार सांचे वाला मशीन है और जगह बहुत कम लगता है, सिंगल फेज में है। घर के अगर लेडीज है तो वो भी ये मशीन ऑपरेट कर सकते हैं। और बहुत सारे मशीन हम बनाते हैं, आप मेरा यूट्यूब चैनल भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि deep freezer, ice cream machine, hardener, candy machine. आपको ये मशीन, ये जो अगर नया बिजनेस चालू करना है तो आपको सिर्फ दूध गर्म करने का मशीन, बाद में candy मशीन और एक डीप फ्रीजर, ये तीन मशीन लेके आप नया बिजनेस शुरुआत कर सकते हैं। मार्केट में आप ये kulfi पैकिंग करके, आप प्लास्टिक में पैकिंग करके, नहीं तो कार्डबोर्ड में पैकिंग करके हर जगह में kulfi जी आप बेच सकते हैं। बहुत मुनाफा है, आप शुरुआत कीजिए, हम आपको पूरा सारा सपोर्ट देंगे। हमारा आदमी जगह पे आके अगर आपका कुल-, अगर आपको kulfi का फॉर्मूला भी नहीं मालूम है तो पूरा आपको दिखा के हमारा आदमी इसमें कैंडीज निकाल के पूरा देगा। एक साल हमारा मशीन का गारंटी है, डेढ़ साल कंप्रेसर का गारंटी है और बॉडी का तो तीन साल गारंटी है। बॉडी को कुछ भी हुआ तो तीन साल में मशीन टू मशीन रिप्लेसमेंट है। और कुछ भी अगर जानकारी चाहिए आपको तो आप डायरेक्टली हमारे कंपनी के मोबाइल पे भी कॉल कर सकते हैं। हमारा कंपनी का मोबाइल नंबर है nine eight nine zero nine seven zero three zero six और एक अल्टरनेट नंबर है nine eight nine zero nine six nine six double one. यही था हमारा आज का वीडियो। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video. Thank you very much.